पहले संघर्ष, उसके बाद सफलता, परिश्रम की रहेगी आवश्यकता। जीवन एक अत्यंत सुंदर सफर है जिसमें आनंद और दुख दोनों हैं। आप अपने धैर्य से, साहस से हर एक क्षण का सामना कर सकते हैं, उसमें सफल भी हो सकते हैं। इस बात को मकर राशि के जातकों ने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। शनिदेव के श्रमिक राशि के रूप में मकर राशि की विशेष पहचान है। आपके लिए शनिदेव की साढ़े साती का अंतिम चरण शुरू है। साढ़े साती के इस काल में आपने धैर्य दिखाया है, बड़ा परिश्रम किया है, उसी के अनुसार इस अंतिम चरण में आपका मार्गक्रमण शुरू है। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम मई 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज के भाग में हम मकर राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है, हम विभिन्न दृष्टियों से ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा यह सदैव बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है यह बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। मकर राशि के स्वामी शनिदेव धन स्थान में विराजमान है, ये अत्यंत शुभ स्थिति कही जा सकती है। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा कि आपके लिए साढ़े साती का अंतिम चरण शुरू है। इस चरण में वे आपको सफलता का, परिश्रम का, धन प्राप्ति का मार्ग दिखाने वाले हैं। उसी पद्धति से आपका व्यक्तित्व भी विकसित होने वाला है। इस काल का सदुपयोग करें। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए पुनश्च एक बार शनिदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश भी है। महत्वपूर्ण बात है कि वे आपके धन स्थान में ही विराजमान है। राशि स्वामी और धनेश जब धन परिवार वाणी के स्थान में होता है तब वह धन वृद्धि के लिए विभिन्न योजनाएं बनाते हैं, सदैव कार्यरत रहते हैं। घर में अतिथियों का आगमन शुरू रहता है, परिवार में किसी शुभ कार्यक्रम का आयोजन होता है, जिस कारण अत्यंत प्रसन्न वातावरण बना रहता है। स्वाभाविक रूप से उसका आपके जीवन पर बड़ा प्रभाव पड़ता है, इसीलिए इस काल का पूरा उपयोग करें।
पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो आपके परिश्रम स्थान पे राहु, मंगल, बुध, नेपच्यून ये चार ग्रह विराजमान है। परिणाम स्वरूप आप विभिन्न पद्धतियों से परिश्रम करने वाला है, बड़ा पराक्रम करने वाले हैं। आपके कुछ कार्य उचित रहेंगे और कुछ कार्यों में गलती होगी, अर्थात यहाँ पर आपके प्रयास, आपके परिश्रम अधिक महत्वपूर्ण है। आज नहीं तो कल उससे आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा, इसीलिए परिश्रम करने में कमी न करें, यह सलाह दी जाती है। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए यह काल अधिक उपयोगी कहा नहीं जा सकता। फिर भी आपके लिए वास्तु वाहन के योग निर्माण होंगे। जो जातक वास्तु या वाहन की योजना बना रहे हैं उन्होंने इस काल में सोच समझकर पूरी जानकारी लेकर निवेश करना चाहिए या सोच समझकर व्यवहार करना चाहिए, ये सलाह दी जाती है। वैसे भी इन चीज़ों को रोज़ रोज़ नहीं लिया जाता, इसीलिए उचित विचार करें। यदि थोड़ा भी संभ्रम हो तो प्रतीक्षा करें, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो प्राथमिक शिक्षा लेने वाले विद्यार्थियों को इस काल में थोड़ी अधिक पढ़ाई करनी पड़ेगी। प्राथमिक शिक्षा के विद्यार्थी पढ़ाई करने की अपेक्षा उसे टालने का अधिक प्रयास करेंगे, तो उच्च शिक्षा के विद्यार्थी इस काल में पढ़ाई को नज़रअंदाज करेंगे, जो उचित नहीं है। पढ़ाई करना आवश्यक होता है, तभी आपको अपेक्षित सफलता प्राप्त हो सकती है। विद्यार्थी दशा में हम पढ़ाई की ओर जितना अधिक ध्यान देते हैं उतना आगे हमारा जीवन सुखद सुखकर होता है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों ने योग, प्राणायाम, ध्यान जैसी महत्वपूर्ण चीज़ें रोज करनी चाहिए। उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। शत्रुओं की गतिविधियां शुरू रहेगी। शत्रु आपको पराजित करने का प्रयास करेंगे, लेकिन आप अपनी इच्छा शक्ति से आगे बढ़ते रहे, वह आपके लिए उचित रहेगा। उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। गुरुदेव महीने की शुरुआत में राशि परिवर्तन स्थान में प्रवेश करने वाले हैं, उनसे भी आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। हमने गुरु परिवर्तन के स्वतंत्र वीडियो बनाए हैं। मकर राशि पर होने वाले परिणाम, यह विषय भी उसमें दिखाई दिया है, इसीलिए वह वीडियो आप देख सकते हैं। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह काल थोड़ा संघर्ष का कहा जा सकता है।
अर्थात नौकरी में आप अच्छा कार्य करेंगे, उचित परिश्रम करेंगे, लेकिन साथ काम करने वाले सहकर्मी आपको परेशान करने का प्रयास करेंगे। वरिष्ठ भी आपके काम को नज़रअंदाज करेंगे। इस बात को पहले से ही ध्यान में लेकर आप वैसी मानसिकता बना लें। किसी भी प्रकार के साहस से बचे, ये सलाह दी जाती है। व्यावसायिक जातक भी अपने कार्यक्षेत्र में विभिन्न पद्धतियों से प्रयास करेंगे, लेकिन उसमें बाधाएं उत्पन्न होगी, जिस कारण परिश्रमी राशि होने के बाद भी आपको कभी-कभी थकान का अनुभव होगा। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए इस महीने के शुरुआती 10 दिन थोड़े कठिन हैं, लेकिन उसके बाद आपके लिए भाग्यवर्धक शुभवर्धक काल का निर्माण होगा। कई भाग्यकारी चीज़ें आपके लिए होगी। परिश्रम करने के बाद सफलता मिलेगी। महत्वपूर्ण बात है कि सफलता के साथ समाधान भी प्राप्त होगा, जो जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। उसे हम शुभ संकेत कह सकते हैं। इसलिए इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातक मूल रूप से अत्यंत परिश्रमी कर्म प्रधान होते हैं। उस अनुसार इस महीने भी आप कर्म प्रधान रहने वाले हैं। महीने के शुरुआत में 8 से 10 दिन हो सकता है कि आप काम को नज़रअंदाज करें, लेकिन उसके बाद आप अच्छा कर्म करने वाले हैं और उसमें आपको उचित लाभ भी प्राप्त होने वाला है। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए इस काल में यात्रा के कई योग निर्माण हुए हैं। पढ़ाई के लिए, नौकरी के लिए, व्यवसाय के लिए विदेश जाने के योग निर्माण हुए हैं। वे आपके लिए लाभकारी रहेंगे, उस पर आपका खर्च भी होगा, इसीलिए उस दृष्टि से अधिक प्रयास करें। आपके प्रयास अवश्य सफल होंगे। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए अत्यंत शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। उस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए 1, 10, 20 यह दिन शुभ रहेंगे। इसीलिए प्रयास करें कि सभी आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। साथ ही 8, 17, 27 ये दिन आपके लिए अशुभ रहेंगे, तो हो सकता है कि इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़ेगा। इसलिए इन दिनों की उचित योजना बनाइए ताकि आपका मानसिक स्वास्थ्य बना रहे।
उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार मई महीने के उपायों का विचार करें तो मकर राशि के लिए उपाय सूचित किया जाता है कि आप शनि चालीसा का पठन करें। हर शनिवार को शनि मंदिर में जाकर आप शनि चालीसा का पठन कर सकते हैं, उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए मई 2024 कैसा रहेगा, यह समझने के लिए हमने कुल 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।